Hello friends, welcome to MyStudyTime. आज के इस वीडियो में हम एक पोएम को डिस्कस करेंगे। पोएम का नेम है Hawk. इस पोएम को Keki N Daruwalla जी ने लिखा था और ये जो पोएम है ये बहुत ही इंटरेस्टिंग पोएम है और बहुत ही इंपॉर्टेंट पोएम है। बहुत बार एग्जाम में भी पूछा जा चुका है। इस वीडियो में इस पोएम का सिर्फ फर्स्ट पार्ट को डिस्कस करेंगे। तो इस पोएम का तीन पार्ट्स हम बनाएंगे, ठीक है, क्योंकि ये एक लॉन्ग पोएम है तो इसीलिए इस वीडियो में सिर्फ इसका पार्ट वन डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिए एंड शेयर कर दीजिए। तो चलिए आज का ये वीडियो शुरू करते हैं। तो आज जो पोएम डिस्कस करने वाले हैं, पोएम का नेम है Hawk. इस पोएम को Keki N Daruwalla जी ने लिखा था और ये जो पोएम है ये the keeper of the dead poem collection से लिया गया है। और ये जो पोएम कलेक्शन है इसे 1982 में पब्लिश करवाया गया था, ठीक है। 1982 में इस पोएम कलेक्शन को पब्लिश करवाया गया था और इस पोएम कलेक्शन की वजह से 1984 में 1984 में Keki N Daruwalla जी को साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला था। तो ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है क्योंकि ये जो पोएम कलेक्शन है बहुत ही इंटरेस्टिंग पोएम कलेक्शन था, इसीलिए साहित्य अकादमी पुरस्कार उन्हें 1984 में मिला था। तो चलिए इस पोएम को लाइन बाय लाइन हम समझते हैं। ये जो पोएम है Hawk poem, ये एक इंटरेस्टिंग पोएम होने के साथ साथ एक साइकोलॉजिकल पोएम भी है। आज के इस वीडियो में इस पोएम का सिर्फ पार्ट वन को डिस्कस करेंगे। पार्ट वन यानी स्टांजा वन को डिस्कस करेंगे। Hawk जो है, Hawk यानी बाज पक्षी, ठीक है। बाज पक्षी को आप कह सकते हैं आसमान का राजा या फिर किंग ऑफ the sky. बाज पक्षी जो है उसका नेचर है कि वो दूसरे जो जानवर होते हैं उन्हें मारकर खाए या फिर दूसरे जो पंछी होते हैं उन्हें मारकर खाना उसका एक नेचर है। तो इसे आप कह सकते हैं ये एक प्रीडेटर है, ठीक है, एक प्रीडेटर एनिमल है। तो ये जो बाज पक्षी है दूसरे जानवर को मार कर खाना ये एक उसका नेचर है। लेकिन अगर कोई व्यक्ति हक जो बाज पक्षी है उसे लेकर ट्रेंड करे तो वो एक मैनिक बन जाएगा, यानी उसका जो दिमागी संतुलन है वो बिगड़ जाएगा, वो एक ट्रेंड हत्यारा बन जाएगा। तो ये एक साइकोलॉजिकल व्यू पॉइंट है यहाँ पर। तो इस पोएम में जो बाज पक्षी के अंदर जो वायोलेंस है उसे ह्यूमन के साथ कंपेयर किया गया है। ह्यूमन के अंदर जो वायोलेंस है और बाज पक्षी के अंदर जो वायोलेंस है, इन दोनों को कंपेयर कंपेयर करके इस पोएम में उसे दर्शाया गया है। तो चलिए इस पोएम को हम लाइन बाय लाइन समझते हैं और आज के इस वीडियो में इस पोएम का सिर्फ फर्स्ट स्टैंजा जो है उसे ही समझेंगे। नेक्स्ट पार्ट में हम सेकंड स्टैंजा को समझेंगे।
I saw the wild hawking this morning riding an ascending wind as he drilled the sky. तो फर्स्ट स्टैंजा में यहाँ पर लिखा गया है, आज सुबह मैंने एक बाज पक्षी को देखा जो आसमान में हवा को चीरते हुए आगे बढ़ रहा था। वाइल्ड का मतलब जंगली और एसेंडिंग का मतलब जो धीरे-धीरे आगे बढ़ता ही जाता है। तो आसमान में जो हवा है वो धीरे-धीरे आगे बढ़ता ही गया था और वो जो बाज पक्षी है उस हवा को चीरते हुए आगे बढ़ रहा था। The land beneath him was filmed with salt. Filmed का मतलब होता है कवर और सॉल्ट का मतलब होता है नमक, ठीक है। तो उस बाज पक्षी के नीचे जो ज़मीन था वो नमक से कवर हो गया था, यानी फिल्म का मतलब होता है एक ट्रांसपेरेंट कवर जो होता है, ठीक है। Grass seed, insect, birds, nothing could thrive there. और उस ज़मीन में क्या है, जैसे एक नमक यानी नमकीन ज़मीन में जैसे कोई भी पेड़ पौधा नहीं उग पाते हैं, उसी तरह उस बाज पक्षी के नीचे कोई भी सीड हो, इंसेक्ट्स हो, कोई भी बर्ड्स हो, कोई भी वहाँ पर नहीं आ सकते हैं, क्योंकि वो जो बाज पक्षी है वो एक जंगली जानवर है, वो एक प्रीडेटर है, वो किसी भी चीज़ को नहीं छोड़ता, उसे मारकर खा जाता है। थ्राइव का मतलब होता है बढ़ पाना, ठीक है। बाज पक्षी के रहते उसके नीचे कोई भी और पक्षी नहीं बढ़ पाता है, ठीक है। But he was lost in the moment of his own gyre, a frustrated parasite on the kill, the fuse of his hate was burning still. But he was lost in the moment of his own gyre. तो यहाँ पर गायर का मतलब होता है कॉन्सेंट्रिक सर्किल। जो बाज पक्षी होते हैं यहाँ पर ऐसे आसमान में घूमते हैं एक जगह रहकर, और उनका जो सेंटर होता है सेम रहता है, ठीक है। तो इसे गायर कहा है। तो वो जो बाज पक्षी है वो अपने ही मूवमेंट में यहाँ पर खोया हुआ है। तो यहाँ पर एक चीज़ आप नोटिस करना, जो बाज पक्षी यहाँ पर लिखा गया है हर जगह पर, पर बाज पक्षी को ही के नाम से पुकारा जा रहा है यहाँ पर, ठीक है। ही ड्रिल्ड, यहाँ पर ही वॉच लॉस्ट। तो यहाँ पर जो वायोलेंस है, जो बाज पक्षी के अंदर जो वायोलेंस है, ह्यूमन के साथ ह्यूमन सोसाइटी में जो वायोलेंस है, इंसान के अंदर जो वायोलेंस है, उन दोनों को यहाँ पर एक कंपैरेटिव स्टडी किया गया है। तो इसीलिए एक, एक बाज पक्षी के अंदर ह्यूमन क्वालिटीज देने के लिए यहाँ पर हर जगह ही का यूज किया गया है। A frustrated parasite on the kill, the fuse of his hate was burning still. एक बाज पक्षी जो होता है उसे लोग पसंद नहीं करते हैं, क्योंकि वो जहाँ भी जाता है बाकी जो पंछी होते हैं वो भाग जाते हैं, वो डर जाते हैं। इसीलिए उसके अंदर क्या है, हेट्रेड भरा हुआ है। ए फ्रस्ट्रेटेड पेरिसाइट, पेरिसाइट का मतलब यहाँ पर है जो खुद के पेरेंट्स को मार देता है, और उस बाज पक्षी इतना भयंकर है कि उसे एक पेरिसाइट कहा गया है, ठीक है। और उसके अंदर एक हेट्रेड भरा हुआ है। The fuse of his hate was burning still. तो यहाँ पर उसके एक बाज पक्षी के अंदर जो हेट भरा हुआ है उसे यहाँ पर एक बॉम्ब के साथ कंपेयर किया है। बॉम्ब के ऊपर जैसे एक फ्यूज, फ्यूज होता है और वो कभी भी फट सकता है। फ्यूज अगर जलता है तो वो कभी भी जैसे बम फट सकता है, ठीक उसी तरह एक बाज पक्षी के अंदर क्या है, हेट्रेड भरा हुआ है और वो जो हेट है वो जल रहा है, यानी वो जो बाज पक्षी है कभी भी भयंकर हो सकता है। I hope ये जो फर्स्ट स्टैंजा का फर्स्ट पोर्शन था ये आपको समझ में आ गया होगा। अब देखते हैं जो सेकंड पोर्शन है। यहाँ पर लिखा गया है, but in the evening he hovered above the groves a speck of barbed passion. लेकिन शाम के समय वो जो हॉक यानी वो जो बाज पक्षी है वो कहाँ पर उड़ता है, वो गार्डन के ऊपर उड़ता है। देखिए यहाँ पर भी ही का यूज किया गया है, ही यानी यहाँ पर हॉक, ठीक है। But in the evening he hovered above the groves. Hovered का मतलब है एक जगह पर उड़ना, ठीक है, किसी भी एक पर्टिकुलर जगह पर उड़ना। शाम के समय इवनिंग के टाइम वो क्या करता है, ग्रुप्स यानी गार्डन, गार्डन के ऊपर उड़ता है। Speck of barbed passion, speck यानी स्पॉट, नीचे उस, अ, हॉक पक्षी यानी वो जो बाज पक्षी है उसे देखने से एक स्पॉट जैसा लगता है। Speck of barbed passion, barbed का मतलब है जहाँ पर एक पॉइंटेड होता है, जैसे एरो में क्या होता है, एरो यानी तीर में क्या होता है, यहाँ पर तीर ये ऐसे पॉइंटेड है, लेकिन यहाँ पर ये जो नीचे का साइड में जो पॉइंट है इसे कहते हैं हम बार्ब्ड, यानी किसी भी जगह ये, अ, निकल जाता है तो उसे खींचने में बहुत दर्द होता है। अगर ये किसी, अ, इंसान के या फिर किसी जानवर के बॉडी के अंदर घुस गया तो उसे हम जब वापस खींचेंगे रिवर्स में तो वो एक बहुत बड़ा जख्म देके वो बाहर आ जाएगा, तो उसे कहा गया है बार्ब्ड। तो उस बाज पक्षी के अंदर ऐसे बार्ब पैसन यानी जख्म देने का जो, अ, पैसन है उसके अंदर किसी भी चीज़ को वो जख्म दे सकता है, ठीक है, तो इसीलिए उसे बार्ब्ड कहा गया है। Crow, myna and pigeon roosted here while parakeets flew raucously by. तो बाज पक्षी आने से बाकी सारे जो पंछी होते हैं वो डर कर इधर उधर चले जाते हैं। तो यहाँ पर लिखा गया है crow, myna and pigeons roosted here, बाकी सारे जो पंछी हैं crow, myna and pigeon roosted, वो बहुत सारे आवाज कर रहे हैं। While parakeets flew raucously by, parakeets, parakeets का मतलब एक पंछी होता है जो पैरट जैसे दिखता है, लेकिन उसका जो पूंछ होता है वो लॉन्ग पूंछ होता है, यानी उसका जो टेल होता है वो बहुत लॉन्ग होता है, तो उसे पैराकीट्स कहते हैं। तो यहाँ पर पोएट एक सीन को दर्शाने के लिए यहाँ पर लिखा है while parakeets flew raucously by. Raucously का मतलब यहाँ पर है जो बैड नॉइज करके, एक अनप्लीजिया, अनप्लीजेंट साउंड क्रिएट करके। तो बाज पक्षी आने से बाकी सारे जो पंछी हैं वो यहाँ, यहाँ पर क्या करते हैं, बाकी सारे जो पंछी हैं वो, अ, आवाज़ क्रिएट करते हैं, नॉइज क्रिएट करते हैं, और जो पैराकीट्स हैं बहुत सारे अनप्लीजेंट नॉइज करके वो किसी दूसरे जगह को भाग जाते हैं।
And then he ran amok, a rapist in the harem of the sky. तो यहाँ पर पोएट ने कैसे एक एग्जाम्पल दिया है, यहाँ पर आप देख सकते हैं। जैसे कि उस बाज पक्षी आ, आने से बाकी सारे जो पंछी हैं वो इधर उधर चले जाते हैं, अनप्लीजेंट अनप्लीजेंट नॉइज क्रिएट करके भाग जाते हैं। तो उस सीन को दर्शाते हुए पोएट ने यहाँ पर क्या लिखा है, and then he ran amok, और बाकी सारे जो पंछी होते हैं वो इधर उधर भाग जाने से जो बाज पक्षी हो जाता है वो आउट ऑफ कंट्रोल हो जाता है। एमोक का मतलब है आउट ऑफ कंट्रोल हो जाना, तो अपनी जो मानसिक स्थिति है वो खो जाता है, ठीक है। ही रैन एमोक, वो आउट ऑफ कंट्रोल हो जाता है। और इस सिचुएशन को दर्शाते हुए हुए पोएट ने क्या क्या कहा है, a rapist in the harem of the sky. तो हैरिम का मतलब है जहाँ पर जो एक ग्रुप ऑफ वुमेन जहाँ पर रहते हैं, यानी जो स्त्री होते हैं वो जहाँ पर रहते हैं उसे हैरिम कहा गया है, ठीक है। तो इस पोएम के कंटेक्स्ट में यहाँ पर मैंने ये कहा है, जहाँ पर एक ग्रुप ऑफ वुमेन रहते हैं उसे हैरिम कहा गया है, ठीक है। तो एक हैरिम के अंदर एक रेपिस्ट जैसे आ जाने से जैसे जो वुमेन है वो इधर उधर भाग जाते हैं, उसी तरह यहाँ पर जो आसमान का जो स्थिति है, एक बाज पक्षी आ जाने से जो बाकी सारे पंछियाँ होते हैं वो इधर उधर भाग जाते हैं, क्योंकि उनके अंदर वो फियर है, ठीक है। तो बाज पक्षी के अंदर जो वायोलेंस है उसे ही यहाँ पर रेपिस्ट कहा गया है। तो यहाँ पर जो कंपैरिजन है इसे आप आसानी से समझ सकते हैं। As he went off with a pigeon screwed to his heel talon, he scanned the other birds, marking out their fate, the ones he would scoop up next, those black drakes in the cope of his head. तो यहाँ पर पोएट ने कहा है as he went off with a pigeon, जैसे ही उसने एक बाज, उसने एक पिजन पर झपटा, screwed to his heel talon, screwed यानी एक नुकीले चीज से किसी के अंदर घुसा देना, ठीक है। जैसे एक नुकीले चीज किसी के अंदर घुस जाता है, उसी तरह वो जो बाज पक्षी है एक पिजन के ऊपर झपटा और अपने हील टेलन, हील टेलन यानी उसका जो क्लॉ है उससे उस पिजन को क्या किया, उसने स्क्रूड कर लिया, यानी उसके अंदर उसका जो हील टेलन है उसे घुसा दिया, ठीक है। He scanned the other birds marking out their fate. तो यहाँ पर भी देखिए, यहाँ पर भी ही का यूज किया गया है। और उसके बाद क्या हुआ, उसने बाकी सारे पंछियों को देखा, जैसे कि वो खुद ही बाकी सारे पंछियों का भाग्य को निर्धारित कर रहा है, क्योंकि वहाँ पर वो खुद प्रीडेटर है और बाकी सारे पंछी जो हैं वो दुर्बल पक्षियाँ हैं, ठीक है। तो उस बाज पक्षी ने बाकी सारे पंछियों को देखा जैसे कि मार्किंग आउट their fate, क्योंकि वो ही वहाँ पर उन पक्ष, पक्षियों का भाग्य को निर्धारित कर रहा है। The one he would scoop up next, और उन पंछियों को देखकर वो क्या सोच रहा है, किसको वो अपना अगला शिकार बनाएगा। The one he would scoop up next, scoop up यानी किसी को तो उसे लेना पड़ेगा, किसी को तो उसे, उसे नेक्स्ट में लेना पड़ेगा। तो वो बाकी सारे पंछियों को स्कैन करके ये देख रहा है कि वो किसको अपना नेक्स्ट टारगेट बनाएगा। Those black drakes in the cope of his head.
तो फर्स्ट स्टैंजा के एंड पर पोएट बता रहे हैं वो जो बाज पक्षी है वो दूसरे पंछियों को देखकर वो स्कैन कर रहा है कि वो किसको अपना नेक्स्ट टारगेट बनाएगा, और वो जो बाज पक्षी है वो हेट से भरा हुआ है और बाकी सारे जो पंछी हैं वो उनके उस बाज पक्षी का नेक्स्ट टारगेट है। तो यहाँ पर पोएट ने बत-, पोएट यहाँ पर बता रहे हैं कि बाज पक्षी हेट से भरा हुआ है और बाकी सारे जो दूसरे बर्ड्स हैं वो एक कप के अंदर ड्रैक्स जैसे हैं। ड्रैक्स का मतलब एक कप के अंदर कुछ लिक्विड्स है और उस लिक्विड्स के बीच कुछ सॉलिड्स हैं, ठीक है। तो सॉलिड के जो कुछ पीसेस बचे हुए हैं उसे ड्रैक्स कहा गया है। तो वो जो बाज पक्षी है वो हेट्रेड से भरा हुआ है, हेट से भरा हुआ है, और बाकी सारे जो स्मॉल पंछी हैं उन्हें यहाँ पर ड्रैक्स के साथ कंपेयर किया गया है, क्योंकि वो जो बाज पक्षी है उन्हीं पक्षी को अपना नेक्स्ट शिकार बनाएगा, तो इसीलिए उन पक्षियों को ड्रैक्स के साथ यहाँ पर कंपेयर किया गया है। I hope ये जो Hawk poem है इसका जो फर्स्ट स्टैंजा है ये आपको समझ में आ गया होगा। तो ये इस वीडियो का पार्ट वन था। तो I hope ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। तो वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए and MyStudyTime YouTube channel को सब्सक्राइब कर लीजिए। नेक्स्ट वीडियो में हम इसका पार्ट टू डिस्कस करेंगे। पार्ट टू में सेकंड स्टैंजा को डिस्कस करेंगे। Thank you.